है आप सभी का आपके अपने चैनल civil engineer's bro पे। तो इस वीडियो में जैसा कि आप लोग थंबनेल पे देख पा रहे हैं, B S S C C G L 2022 लिखा गया है, बड़े अक्षरों में रख, लिखा गया है और उसके बाद लिखा गया है reservation O B C N C L। इसके अलावा भी महिला जाति पति या पिता के नाम से होगा या उनके एड्रेस पे होगा, इसके बारे में हम विस्तार से बात करने वाले हैं। जहाँ तक मुझे जानकारी और जो यूट्यूब पे आ, जो कमेंट्स आ रहे थे उनमें सबसे ज़्यादा इसी सवाल पे थे कि सर ओबीसी कितना पुराना होना चाहिए, क्या हम ओबीसी एक साल साल पुराना हम आ, डाल के आवेदन दे सकते हैं, मेरा आवेदन रिजेक्ट नहीं होगा। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन जो है आ रहे थे। दूसरा ये भी था महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि महिलाएँ जो है, आ, जो फीमेल वर्ग है वो कर रही थी कि सर मेरा ओबीसी या जाति कहाँ से बना होना चाहिए, किसके नाम से होना चाहिए, मैं अगर शादीशुदा हूँ तो पति के नाम से होना चाहिए या पिता के नाम से होना चाहिए, पति के एड्रेस पे होना चाहिए या पिता के एड्रेस पे होना चाहिए। तो ये सारा डाउट इस वीडियो में हम क्लियर कर देंगे। एक ही यह वीडियो जो है आपका सारा डाउट क्लियर कर देगा, वो भी ऑफिशियली, ठीक है। उसके बाद बता दें कि पुराना ओबीसी जाति है, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है। और पुराने जाति ओबीसी से कैसे आप फॉर्म को भर सकते हैं इस वीडियो में देखेंगे। दिव्यांग कोटि वालों के लिए भी जो भी आरक्षण है उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। और एक महत्वपूर्ण बात बता दें कि 17 मई आखिरी डेट रखा गया है, ऑल इंडिया अप्लाई है, देश के किसी भी कोने से भर सकते हैं। और यह तृतीय स्नातक स्तरीय जो है संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा ऑर्गेनाइज कर रही है बिहार, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि रिजर्वेशन कैटेगरी किनके किनके लिए क्या-क्या जो है इसमें डिमांड किया गया है। आप सभी को सीधे मैं ऑफिशियली जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है B S S C C G L 2022 का, तो उस पर लेकर आ गए हैं। स्नातक स्तरीय पदों पर नियुक्ति हेतु आयोजित की जाने वाली तृतीय स्नातक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का विज्ञापन, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि ऑनलाइन आवेदन आरंभ की तिथि है 14 अप्रैल 2022, वही अंतिम तिथि है चौदह मई दो, सॉरी, सत्रह मई दो हज़ार बाईस, सत्रह मई दो हज़ार बाईस तक आप इसको आवेदन दे सकते हैं। देखिए इस वीडियो में हम पूरे डिटेल्स में बात नहीं करने वाले हैं। इस, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो है कि आरक्षण क्या है, आरक्षण का प्रोसीजर क्या है, ओबीसी कितना पुराना होना चाहिए, जाति कितना पुराना होना चाहिए, तो ये सारे चीज़ महिलाएँ भी इस वीडियो को जरूर देखेंगे, उनका यह वीडियो जो है ए, सारा डाउट क्लियर कर देगा कि उनका अगर वो शादीशुदा है, वह मैरिड है, तो उनका जो जाति प्रमाण ओबीसी कहाँ से होना चाहिए, उनके पिता के नाम से होना चाहिए या पति के नाम से होना चाहिए। सबसे पहले बता दें कि कुल जो है इसमें बहाली है दो हज़ार एक सौ सतासी है, जो रिस्पेक्टेड सीट है, ठीक है। दूसरी बात आ, बता दें कि न्यूनतम जो शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए वह जो आखिरी डेट इस फॉर्म की जो अंतिम तिथि तक आप अगर स्नातक स्तरीय जो है स्नातक पास कर लेते हैं, आ, जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता रखा गया है वह उत्तीर्ण हो जाते हैं, तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, भर सकते हैं, ठीक है।
देखिए, अब सबसे पहले तो आपको आरक्षण देख लीजिए, यहाँ पे आरक्षण दिया गया है, ठीक है। और आरक्षण के अंतर्गत जो सबसे पहले जो पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग से रिलेटेड है, जिनके जिनके बहुत सारे डाउट है ओबीसी को लेकर, तो वो डाउट क्लियर कर ले। और इसी डाउट के कारण बहुत सारे छात्र जो है फॉर्म अब तक नहीं भरे हैं। और अंतिम तिथि का आप इंतजार मत करें, अंतिम तिथि में आप लोग जानते हैं कि क्या क्राइसिस पैदा हो जाता है साइट में, तो इसलिए अंतिम तिथि का इंतजार ना करें। सबसे पहले आपको हम दिखा देते हैं, ठीक है, आप सभी को मैं दिखाना चाहूँगा कि क्रीमीलेयर जो है कि एक साल पुराना हो तो आप भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं। देखिए, आप यहाँ पे पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, लिखा हुआ है साफ साफ तौर पे, ठीक है, लिखा हुआ है पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग श्रेणी के अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन में अंकित क्रीमीलेयर रहित प्रमाण पत्र को काउंसलिंग के समय मूल में प्रस्तुत करना आवश्यक होगा होगा, ठीक है। और यहाँ से आप देखेंगे, यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट है, एक वर्ष एक वर्ष से अधिक पुराने क्रीमीलेयर रहित प्रमाण पत्र की स्थिति में विहित प्रपत्र अठारह बी में स्वघोषणा समर्पित करना होगा। अगर एक साल से अधिक पुराना है, यहाँ पे साफ साफ डाउट क्लियर कर दिया गया है कि अगर एक साल से पुराना नॉन क्रीमीलेयर आपके पास है तो इसके साथ आपको जो है स्वघोषणा प्रमाण पत्र होता है 18 का बी, अगर ये चाहिए तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो स्वघोषणा समर्पित करना होगा, यह जमा करना होगा कब? काउंसलिंग के समय। काउंसलिंग के समय उक्त प्रमाण पत्र स्वघोषणा पत्र समर्पित नहीं करने पर अभ्यर्थियों को आरक्षण का लाभ दे नहीं होगा। तो उस समय आपको जो है काउंसलिंग के समय यह स्वघोषणा समर्पित करना होगा, ठीक है, उस समय यह स्वघोषणा समर्पित करना होगा। अब जो है कि बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन यह है कि महिलाओं का जाति और ओबीसी कहाँ से होना चाहिए, पिता के घर से या पति के घर से होना चाहिए, ठीक है। तो वो भी सारा डाउट क्लियर कर देंगे। देखिए काउंस आरक्षण, यहाँ पे ये लाइन देखेंगे, आरक्षण का दावा करने वाली विवाहित महिलाएँ का जाति क्रीमीलेयर रहित प्रमाण पत्र उनके पिता के नाम एवं पता से निर्गत होना चाहिए, ठीक है। उनके पिता यानी फादर के नाम एवं पता से निर्गत होना चाहिए, मतलब कि उस महिला का जो जन्म स्थल है, जो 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 उनके पिता का जो घर है, उस स्थल के जो जो पता है उस पता से और उनके पिता के नाम से निर्गत होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि जाति प्रमाण पत्र या ओबीसी, ठीक है, वो अपने पिता के नाम से बनवाए और पिता के एड्रेस से बनवाए, ना कि साफ साफ स्तर पे कह दिया गया, ना कि उनके पति के नाम एवं पता से होना चाहिए, ठीक है। तो स्पष्ट क्लियर कर दिया गया है, आप इस चीज़ को देखकर समझ पाएंगे, ठीक है।
चलिए, इसके अलावा भी क्या है, समान प्रशासन विभाग के ज्ञापांक सोलह एक सौ चौवालीस दिनांक अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बारह के आलोक में नियुक्ति, प्रोन्नति, नामांकन की जारी प्रक्रिया के बीच आरक्षण कोटि में सुधार बदलाव नहीं किया जा सकता है। आरक्षण कोटि में अतः प्रारंभिक परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि तक जो अभ्यर्थी जिस आरक्षण श्रेणी में होंगे वही मान्य होगा। मतलब कि अगर आप फॉर्म भरते वक्त जो भी अपना कैटेगरी चुनते हैं, डालते हैं या आरक्षण का दावा करते हैं तो उसी में आपका सिलेक्शन होगा, बाद में फेरबदल नहीं किया जाएगा इस चीज़ को लिए, इस चीज़ के लिए। तो आप लोगों ने ओबीसी से रिलेटेड जो भी डाउट था उनका क्लियर हो गया है, ठीक है। उम्मीद करते हैं सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। ठीक है, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग तथा अत्यंत पिछड़ा वर्ग श्रेणी के आरक्षित उम्मीदवारों के लिए अपने अस्थायी अधिवास राज्य सरकार द्वारा, राज्य सरकार का होना चाहिए। एक चीज़ और डाउट क्लियर कर दे कि ओबीसी भारत सरकार के द्वारा भी बनता है और बिहार सरकार द्वारा बनता है, तो यहाँ स्पष्ट कर दिया कि राज्य सरकार का होना चाहिए। राज्य सरकार द्वारा अधिसूचित सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्गत क्रीमीलेयर रहित प्रमाण पत्र मान होगा। ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने के समय क्रीमीलेयर रहित प्रमाण पत्र अभ्यर्थियों के पास भौतिक रूप से उपलब्ध होना चाहिए, यानी फिजिकल रूप से आपके पास प्रेजेंट होना चाहिए, जिसकी निर्गत संख्या तिथि सहित ऑनलाइन आवेदन के निर्दिष्ट कॉलम में अंकित करना होगा। तो फॉर्म भरते वक्त जो है ओबीसी का जो आ, आ, निर्गत संख्या है और जो जिस तिथि पे वो निकला है, ये सारे चीज़ जो है भरने पड़ेंगे। तो आपको साफ साफ क्लियर कर दिया है कि राज्य सरकार से बना होना चाहिए ये नॉन क्रीमीलेयर, ठीक है। और एक साल से अगर पुराना है तो आपको काउंसलिंग के समय पे स्वघोषणा प्रमाण पत्र जारी करना होगा 18 का बी। ये अगर फॉर्म चाहिए तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बात कर ले अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति एस सी एस टी वालों के लिए। तो एस सी एस टी श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए राज्य सरकार द्वारा अधिसूचित सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्गत जाति प्रमाण पत्र एवं अस्थायी निवास प्रमाण पत्र मान होगा। संबंधित प्रमाण पत्र को काउंसलिंग के समय प्रस्तुत करना होगा। तो एस सी एस टी के लिए सिर्फ और सिर्फ जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र जो है कि मान्य होगा, ठीक है। ठीक है, तो यह जो है एस सी एस टी वालों के लिए सिर्फ और सिर्फ जाति प्रमाण पत्र का डिमांड किया जा रहा है और निवास प्रमाण पत्र, ठीक है। ये सारे चीज़ को काउंसलिंग के समय प्रस्तुत करना होगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ डिमांड किया जा रहा है। अब हम लोग देख लेते हैं कि दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए क्या है। तो समान प्रशासन विभाग बिहार के संकल्प इतना के प्रावधान के आलोक में दिव्यांग अभ्यर्थियों को शैक्षिक क्षैतिज आरक्षण देय होगा। विभागों से प्राप्त अधियाचना में दिव्यांग कोटि के अभ्यर्थियों हेतु आरक्षित पदों की संख्या विभागवार पदवार उपरोक्त तालिका में अंकित है। यदि कोई रिक्त किसी उपयुक्त निःशक्त व्यक्ति की अनुपलब्धता के कारण या किन्हीं अन्य पर्याप्त कारणों से भरा नहीं जाएगा तो ऐसी रिक्ति नियमानुसार अगली नियुक्ति में अग्र अग्रगणित की जाएगी। मतलब अगर किसी दिव्यांग का सीट खाली रह जाता है तो इस सीट को जो है बैकलॉग अगले बहाली में इसको जोड़ा जाएगा। दिव्यांग दिव्यांगता संबंधित आरक्षण का दावा करने वाले अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के समय समान प्रशासन विभाग के संकल्प इतना में संलग्न विहित प्रपत्र अनुबंध वन में दिव्यांगता प्रमाण पत्र समर्पित करना होगा, अन्यथा उनको दिव्यांगता के आधार पर आरक्षण का लाभ देना ही होगा। तो प्रमाण पत्र आपको देना पड़ेगा। अस्थायी दिव्यांगता प्रमाण पत्र में निर्धारित अवधि के बाद नवीकरण नहीं होने की स्थिति में प्रमाण पत्र विधि मान्य नहीं होगा। तो अस्थायी दिव्यांग प्रमाण पत्र नहीं, मतलब इसमें अगर आपको परमानेंट दिव्यांग प्रमाण पत्र है तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है, नहीं तो अस्थायी है आपके पास तो फिर से आप इसको बनवा कर दे सकते हैं। योजना सहायक एवं अंकेक्ष पद अंकेक्षक पद हेतु बहुत दिव्यांगों के लिए भी पद निर्धारित की गई है। तो इस पदों में भी जो है दिव्यांगता के लिए जो है कि यहाँ पे पद जो है निर्धारित किया गया, आरक्षित किया गया है। वही बात कर ले हम लोग इसमें बात कर लेते हैं स्वतंत्रता सेनानियों के लिए। तो स्वतंत्रता सेनानियों के लिए जो है समान प्रशासन विभाग सर, बिहार सरकार इतना आलोक में राज्य के वैसे स्वतंत्रता सेनानी जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा पेंशन स्वीकृत है, जिन्हें केंद्र द्वारा पेंशन स्वीकृत है, उनके पोता, पोती, नाती, नतनी को दो प्रतिशत आरक्षण देय होगा। ऐसे अभ्यर्थियों के लिए क्रमांकित रिक्तियों की संख्या तालिका में अंकित है। शैक्षिक आरक्षण के अंतर्गत चयनित अभ्यर्थी उम्मीदवार जिस आरक्षित गैर आरक्षित वर्ग से संबंधित होंगे उनकी गिनती उसी आरक्षित गैर आरक्षित वर्ग में किया जाएगा। ऐसे आरक्षण का दावा करने वाले अभ्यर्थियों के पास आवेदन करते समय अपने गृह जिला के जिला पदाधिकारी या उनके द्वारा प्राधिकृत पदाधिकारी के हस्ताक्षर से निर्गत सामान्य प्रशासन विभाग के इतना के साथ संलग्न गृह पत्र में प्रपत्र में जो है कि प्रमाण पत्र निश्चित रूप से उपलब्ध होना चाहिए। स्वतंत्रता सेनानी के उत्तराधिकारी होने का परिचय पत्र मान्य नहीं है, ठीक है। तो यह जो है अपने जिला अधिकारी से जो है एक प्रमाण पत्र बनाना पड़ेगा जिसमें आप स्पष्ट हो किया जाएगा कि आप जो है स्वतंत्रता सेनानी के पोता, पोती, नाती, नतनी है, ठीक है। तो यही आरक्षण है, इसी के अनुसार आप जो है फॉर्म भर सकते हैं। और इसमें बात कर ले किन्नर के बारे में, तो सामान्य प्रशासन विभाग बिहार सरकार अधिसूचना इतना के लोक में किन्नर, कोथी, हिजरा, ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को पिछड़े वर्ग को मिला मिलने वाले आरक्षण का लाभ देय होगा। तो इनको जो है पिछड़े वर्ग में रखा गया है और उनका जो लाभ मिलेगा वह इन लोग को भी लाभ दिया जाएगा, ठीक है। अभ्यर्थी द्वारा प्रारंभिक परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन करते समय किए गए दावे के अनुसार सभी प्रमाण पत्रों का प्रमाण पत्रवार नंबर, तिथि एवं निर्गत करने वाले सक्षम प्राधिकार का पदनाम ऑनलाइन आवेदन में अंकित किया जाना अनिवार्य है। मुख्य परीक्षा के आवेदन में यही यही विवरण अंकित रहेंगे। काउंसलिंग वेरिफिकेशन के समय में आवेदन में अंकित प्रमाण पत्रों को ही मूल में प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। उपरोक्त वर्णित मूल प्रमाण पत्रों को आ, करने के लिए काउंसलिंग के पश्चात कोई समय दे नहीं होगा। तो ठीक है, जो भी जो भी चीज़ इसमें तय कर दिया गया है, ठीक है। तो जहाँ कॉलम बनाया होगा फॉर्म भरते वक्त, उस कॉलम में आपको जो है कि प्रमाण पत्र के प्रमाण पत्र निर्गत संख्या, डेट और वो कहाँ से निर्गत हुआ है वो सारी चीज़ जो है दिया जाएंगे, ठीक है। एक चीज़ और स्पष्ट कर दें कि अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति जो इन लोग के जाति और आवास प्रमाण पत्र जो देना है या, या ब्लॉक स्तर से या अनुमंडल स्तर से भी अगर बना हो तो चलेगा, ब्लॉक स्तर का भी होगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
तो यही चीज़ स्पष्ट कर देना था। उम्मीद करते हैं कि सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। यही डाउट क्लियर करना था आप सभी का, क्योंकि ओबीसी से रिलेटेड और महिलाओं के जाति आवासीय से रिलेटेड, जाति ओबीसी से रिलेटेड बहुत बड़ा जो है कि एक र्यूमर था, कन्फ्यूजन था, जिसको मैंने सोचा कि आप लोग का क्लियर हो जाना चाहिए और आप लोग समय से फॉर्म भर लें। उम्मीद करते हैं सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। जो भी डाउट है कमेंट बॉक्स में आप क्वेश्चन कर सकते हैं। और स्वघोषणा प्रमाण पत्र जो है 18 का बी, यह मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास ओबीसी एक साल पुराना है तो, एक साल पुराना है तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं, बस आपको काउंसलिंग के समय स्वघोषणा पर, पर पत्र आपको जमा करना पड़ेगा। चलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सभी का इससे सहायता मिल सके, सहयोग हो मिल सके। धन्यवाद।